सो, ये सेक्शन ए का क्वेश्चन है और क्वेश्चन क्या है कि एक स्टार दिया हुआ है और ये रेगुलर Pentagon बोल दिया है कि अगर हम इसको ऐसे रेगुलर अगर इसमें Pentagon ड्रॉ कर दें तो या it's a regular Pentagon. तो फिर हमें एक एंगल पूछा, एंगल ई बी डी, इस एंगल पूछा है। तो ये बोल सकते हैं कि जब ये रेगुलर है तो इसका हर एक एंगल जो होगा वो सेम होगा। तो मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले एंगल का नेम कर देती हूँ। किसी भी एंगल को निकालूंगी तो बात बराबर हो जाएगा। तो हम लोग ए मान लेते हैं हर एक एंगल को ताकि हमारा इजी हो जाए। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमने एक ट्रायंगल के प्रॉपर्टीज जानते हैं कि सपोज कि ये एक ट्रायंगल है और ये थोड़ा एक्सटेंडेड है और ये अगर x है, ये y है, तो ये एक्सटीरियर प्रॉपर्टी जो होता है ये x plus Y होता है। So we will use this property here. कैसे करेंगे कि सपोज कि ये A B C D E है, तो हम लोग एक किसी ट्रायंगल को कंसिडर कर लेते हैं, यहाँ पे F और यहाँ पे मैं G लिख देती हूँ। तो हमने क्या किया कि B, F और G को कंसिडर कर रहे हैं। अब B, F और G में अगर आप इस ट्रायंगल को कंसिडर करो, इस वाले को, ठीक है, तो क्या होगा, ये एक एक्सटीरियर प्रॉपर्टी की तरह काम करेगा। तो इसका मतलब ये जो है, मतलब एंगल बी एफ जी जो होगा वो क्या हो जाएगा, A plus A which is equals to two A. उसी तरह से अब आप क्या करो, इस, इसको एक्सटीरियर बनाऊंगी तो ये वाला ट्रायंगल को कंसिडर करती हूँ। ठीक है, तो जैसे ही ये ट्रायंगल को कंसिडर करूंगी तो एंगल बी जी एफ जो होगा वो क्या आ जाएगा मेरा, A plus A which is equals to two A again. तो अब मैं क्या लिखती हूँ, in triangle B F G होगा क्या, ये वाला ए प्लस ये वाला two A plus two A is equals to sum of angle of triangle is 180 degree, so 5a is equals to 180 degree, so a is equals to 36 degrees. So हमारा आंसर हो जाएगा B. So B is the right answer. So it was a very easy question of section A. Thank you.